ओके सो भाई आप लोगों को ये चीज जान के बहुत ज्यादा ऐसे आश्चर्य होगा कि मैंने भाई cmf phone 1 use करा और मेरे को बहुत सी चीज वाले फोन के बारे में पता चली है जो मेरे को आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है। और मैंने भाई ट्विटर पे आप लोगों को इतने सारे सवाल देखे हैं, मैं तो ट्वीट इतने ज्यादा करता नहीं, बट और लोगों के ट्वीट्स के अंदर कि भाई आप लोग परेशान हो चुके हो कि भाई ये फोन सच में इतना ज्यादा तगड़ा है या फिर लाइक ब्रांड हमें पागल बना रही है, कुछ झोल है इसके अंदर। तो मैंने सोचा क्यों ना भाई अगर हमारे पास फोन है तो आप लोगों की सहायता करी जाए, आप लोगों को बताया जाए कि भाई फोन के अंदर एक्चुअली है क्या, क्या दिक्कतें हैं, क्या परेशानियां हैं, क्या अच्छाइयां हैं, क्या सब कुछ है। आपको आज इस वाली वीडियो के अंदर पता चल जाएगा और सारे डाउट मैं चाहता हूं शायद आपके क्लियर कर पाऊं, और अगर कर पाऊं तो भाई प्लीज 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 सब्सक्राइब करना चैनल को, 6 लाख की फैमिली जल्दी से कंप्लीट करनी है। और स्टार्ट करते हैं इस संडे की शुरुआत इस CMF phone के कुछ बातों के साथ। वैसे ये फोन लॉन्च हुआ है 16,000 रुपए का, लेकिन आपको 13,000 रुपए के लगभग मिल जाता है। अब 13,000 रुपए के अंदर आप आज के टाइम पे बजट मार्केट देखते हो या फिर इस तरीके की मार्केट देखते हो फोन्स के अंदर, तो आपको ज्यादा ऑप्शंस नहीं मिलते और कुछ कुछ ऑप्शन ऐसे जो बहुत अच्छे भी हैं, बट जब हम लोग उसे कंपेयर करते हैं cmf phone 1 से, तो कुछ चीजें CMF के अंदर बहुत बेटर निकल रही हैं। आपको आगे चल के बताऊंगा क्योंकि मैं इस फोन को पिछले 2-3 दिन से यूज कर रहा हूं, तो मुझे सच में कुछ पता चला है जो बहुत इंटरेस्टिंग मुझे लगा। और ये इसलिए क्योंकि यार मैंने ना बहुत ऐसे ट्रांजिशन होते हुए देखा है, हमने 10-15 हजार के फोनों में देखा है कुछ आते हुए कुछ जाते हुए, 20,000 के फोन में कुछ आते हुए जाते हुए, तो हमें पता चलता है कि यार कुछ जब कोई अलग चीज करती है कंपनी तो दिखता है वो अलग। तो यहाँ पे भाई सबसे पहली चीज प्राइसिंग के मामले में बोलूंगा, CMF ने बहुत अच्छा काम किया कि इन्होंने ना इस फोन को एक टारगेटेड ऑडियंस को दिया है कि भाई आपको 15,000 से नीचे अगर आपको लेना है फोन तो CMF वहां पे बैठ चुका है, आके लो भाई। और ये लोग 20,000 रुपए के सेगमेंट में पता है क्यों नहीं गए हैं, मुझे ऐसा पर्सनली लगता है, और वो ये है क्योंकि इनकी जो पेरेंट कंपनी है नथिंग, उसका ही फोन वहां पे आता है, nothing phone 2A। तो मेरे हिसाब से उसको शायद ना दिक्कत हो, इस वजह से इन्होंने इसको 15,000 किया और 15,000 का सेगमेंट लॉन्च करके इन्होंने बहुत सेफ प्ले करा, क्योंकि उन्हें पता है कि यहाँ पे ज्यादा फोन है नहीं और अगर वो कुछ अलग लॉन्च करते हैं लोग यहाँ पे लेना पसंद करेंगे और जल्दी से पैसे खर्च कर लेंगे। सेकंड पॉइंट आता है इस फोन के ना ड्यूरेबिलिटी को लेके इश्यूज, लोगों के जो कंसर्न्स आ रहे हैं हमारे ट्विटर के ऊपर, एंड बहुत से लोग कह रहे हैं कि भाई इसकी जो बैक पैनल है उसमें बहुत से इश्यूज। आप देखो भाई ये फोन प्लास्टिक बिल्ड है, ठीक है। अब प्लास्टिक बिल्ड के साथ आपको एक सीन जो देखने को मिल रहा है वो ये है कि जो लोग कह रहे हैं भाई यहाँ पे जो हमारा पावर बटन है वहां से टूट रहा है, इवन राकेश भाई ने एक वीडियो में दिखाया कि उनका भी टूट गया। तो मेरे को पर्सनली कि यार वो हो सकता है because plastic can break, और अगर आप लोग इसे निकाल रहे हो और हल्का सा भी ज्यादा मुड़ गया तो भाई ये टूट सकता है, it is possible, ऐसा नहीं कि नहीं हो सकता। तो वो चीज मैं बोलूंगा है, और अगर आप लोग भाई थोड़ा सा ध्यान से करोगे काम तो ही आपका सही चलेगा, क्योंकि प्लास्टिक अगर आप ज्यादा मोड़ते हो तो टूट जाती है, ऑब्वियस सी बात है, तो वो हो सकता है। एंड यहाँ पे अगर आप एक चीज और मैंने कंसर्न लोगों का देखा, जो CMF की ब्रांडिंग है ना, जो लोगों के पास ब्लैक वेरिएंट है उसके अंदर ना ये फेड हो रही है। अब मैंने पर्सनली क्या करा, मैंने इस वाले सेम के ऊपर ना ऐसे अपना हाथ रगड़ के ऐसे ये ऐसे रगड़ने की कोशिश करी, मतलब एक नखून से अपने अच्छे से कि भाई हट रहा है, प्रिंटिंग का पता चल जाता है क्योंकि प्रिंट है, एक अच्छा वाला जो प्रिंटिंग कह सकते हो ना वो है। भाई देखो मेरे हाथ से तो कुछ ऐसा मेरे को फील हुआ नहीं, और इसको मैं नेक्स्ट लेवल ले जाने के लिए थोड़ा सा अलग काम करता हूँ। जैसे ये जो है ना हमारे एक टूल्स है हमारे पास रखा था, तो इसको मैं इसके ऊपर ना घिस के देखता हूँ कि ये हटता है कि नहीं हटता।
तो देखो भाई इससे तो ये पक्का गया है और थोड़ा सा हट गया है। और अगर आप लोग ऐसी कुछ शार्प पीस से अगर आपकी जेब में पड़ी है, कॉइन्स पड़े हैं, तो भाई आप लोगों के इस फोन के अंदर स्क्रैचेस एंड ये सब चीजें हटने की दिक्कत हो सकती है, तो CMF यहाँ से हट सकता है, तो आप लोगों को ध्यान रखना। बट ऐसे अगर आप हल्के से नखून से कर रहे हो तो भाई उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, बट हाँ कुछ ऐसे चीजें हैं रखी, कुछ ऐसा है तो उससे वो चीज हट सकती है, तो आपको ये ध्यान रखना। Now third point हमारा ये आता है इस फोन को लेकर कंसर्न के साथ ही कि ब्रांड ने बोला है कि ये ना मोस्ट पावरफुल स्मार्टफोन है अंडर 15,000। तो मैं जैसे आपको बता रहा था ना, उन्होंने सेफ प्ले करा है 15,000 में रख के कि भाई कुछ अलग कर दिया है, तो उस वजह से 15,000 के नीचे इन्होंने बोला है हमारा फोन है पावरफुल मोस्ट। आहा, तो हमने सोचा भाई क्यों ना टेस्ट करा जाए। अब ये पता क्लेम क्यों हो रहा है, वो इसलिए हो रहा है क्योंकि इसके अंदर यूज करा गया है MediaTek Dimensity 7300 processor. अब ये जो प्रोसेसर है 7 सीरीज का प्रोसेसर है, जो कि आपको 15,000 से नीचे के स्मार्टफोन में नहीं मिलता जल्दी से। यूजुअली ये 20,000 के स्मार्टफोन में मिलता है, क्योंकि 7 सीरीज 6 सीरीज से बेटर है, और 6 सीरीज के जो स्मार्टफोन है वो आपको 15,000 से नीचे वाले फोनों में मिलता है। जिस रेट में आ रहा है ना उसमें आपको 6000 सीरीज के प्रोसेसर मिलता है, बेसिकली ये समझ लो। अब इन्होंने 7300 देके क्या किया कि भाई अलग सी हाइप बना देगी, इनका प्रोसेसर तगड़ा है। अब हमने वो चीज चेक भी करी तो भाई हमारे को परफॉर्मेंस लगा हाँ भाई ये बात तो सच है, क्योंकि जब हमने इसको टेस्ट करा तो भाई इस फोन के अंदर एक आप कह सकते हो डिसेंट और एक अच्छी परफॉर्मेंस हमारे को मिल रही है। हमने इसमें CPU throttle test करा तो फोन का ग्राफ आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रीन रहा, काफी ज्यादा बढ़िया स्टेबल रहा फोन, बहुत मेरे को बड़ी मस्त चीज लगी है देख के। सेकंड पॉइंट, हमने इस वाले फोन के अंदर ना एक्स्ट्रा चीजें करनी। अब लोग क्या करते हैं, एंटूटू रन करते हैं, हमने वो सब तो करा ही, देखो वो भी करना जरूरी है। बट जैसे कि यूट्यूब पे जाके हमने HDR content play करा। अब HDR के साथ एक सीन होता है, अगर आप कोई भी ऐसे फोन के अंदर HDR content play करो फॉर एग्जाम्पल एंड 4K वाला प्ले करना, और अगर उस फोन में पावर नहीं होगी ना, तो जब आप लोग वीडियो को प्ले करते हो उसे मिनिमाइज कर दोगे और बाकी की वीडियो स्क्रॉल करोगे ना, तो उसमें भाई जिटर देखने को मिलेगा। बट भाई इस वाले फोन में वो बिल्कुल नहीं होता। अब जैसे कि आप ये ध्यान दो, ये वाली जो वीडियो इस टाइम पर 4K 60 FPS HDR के ऊपर प्ले हो रही है, ठीक है, इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूं फॉर एग्जांपल लाइक this, और ये देखो भाई कोई भी लैग नहीं है और नीचे हमारी मस्त HDR video play हो रही है। That mean phone सच में पावरफुल तो है यार। अब इस वाले प्रोसेसर को लेकर ना काफी लोग ऐसे कंफ्यूज से हैं वो इस मामले में, क्योंकि जो नथिंग का अपना फोन 2A है ना, जो उनका बड़ा भाई आप कह सकते हो, उसके अंदर आता है MediaTek Dimensity 7200। बहुत से लोग बोल रहे हैं भाई 7300 तो भाई ये तो तगड़ा होगा ना, उससे ज्यादा पावरफुल होगा, बट नहीं यार ऐसा नहीं है। तो सीन ऐसा है कि जो कोर्स होते हैं ना वो डिफरेंट है यहाँ पे, और जो क्लॉक स्पीड है वो भी डिफरेंट आ जाती है, क्योंकि 7200 के अंदर आपके जो कोर्स है वो 2.8 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है और 7300 के अंदर आपके कोर्स है 2.5 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है। तो आपको जो छोटी सी एक कह सकते हो पावर इंक्रीमेंट है ना, वो nothing phone 2 में मिल जाएगा। तो उसको कंपेयर मत करो, ये प्रोसेसर उससे बेटर नहीं है। और मेरे को खुद भी ऐसे थोड़ा आश्चर्य होता कि भाई ये फोन सच में क्या इतना अच्छा परफॉर्म कर पाएगा 15,000 के नीचे। तो मैंने खुद जब पर्सनली इसको ट्राई करा तो मैं सच बताऊं तो थोड़ा सा इंप्रेस हो गया इसको देख के कि यार अच्छा चल रहा है और कोई भी ऐसे लैग और कोई दिक्कत नहीं आई। और एंड्रॉइड तो तगड़ा है क्योंकि 8 लाख का आपको स्कोर आराम से ये फोन निकाल के दे देगा। अब इसी के साथ मैं फोर्थ पॉइंट पाना चाहूंगा, वो है इस फोन के अंदर एक एक्स्ट्रा चीज, वो ब्रांड्स ना ज्यादातर नजरअंदाज कर देते हैं और जान पूछ के करते हैं ताकि उनके फोन का रेट कम होता जाए, और वो है ब्लोटवेयर। अब ब्लोटवेयर एक ऐसी चीज है और एक ऐसी बीमारी है जो आपको 15,000 के स्मार्टफोन में यूजुअली देखने को मिल जाती है ज्यादातर ब्रांड से, और जो एप्लीकेशन होती है थर्ड पार्टी वो फालतू इंस्टॉल कर देते हैं। तो यहाँ पे भाई नथिंग OS चल रहा है इस फोन के अंदर। इस OS के अंदर आपको कोई भी फर्स्ट ऑफ ऑल ब्लोटवेयर नहीं मिलता फालतू का, जो आपको लगेगा कि भाई क्या है। सेकंड, ये फोन का जो सॉफ्टवेयर काफी क्लीन है, मतलब कि आपको थोड़ी रिच वाली वाइब्स देगा। ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कोई चीप स्मार्टफोन पकड़ा हुआ है आदमी, इसका सॉफ्टवेयर बड़ा ऐसे किडिश टाइप है, ऐसा नहीं लगेगा, एक अच्छा फील देता है। सेकंड, इस फोन के अंदर आपको पूरी की पूरी जो एनिमेशन है वो भाई बिल्कुल फ्लैगशिप लेवल वाली मिलती है। अब यूजुअली हम देखो 15,000 के सेगमेंट में आपको जो फोन्स मिलते हैं उनमें एनिमेशन अच्छी नहीं आती, बट इस फोन के अंदर छोटी छोटी एनिमेशन, जैसे कि मान लो ये, अब ये देखो, अगर आप ये देख रहे हो, ये देखो, ये पावर बटन दबाते के साथ जो देखा कैसे आया, मस्त फेड हुआ। तो ये छोटी छोटी एनिमेशन इस फोन के अंदर आपको मिलती है। जो बाउंस होता है ऐप ड्रॉर के अंदर वो मिल जाता है, सटल फीडबैक हो जाता है हैप्टिक्स का, वो बहुत अच्छा मिलता है। और हैप्टिक्स की बात करूंगा सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, तो भाई हैप्टिक्स इस फोन के अंदर 15,000 से नीचे मैं बोलूंगा वन ऑफ the best है। और CMF ने यहाँ पर भी कसर नहीं छोड़ी, जो मुझे पर्सनली अच्छा लगा, क्योंकि यार जब आप लोग कोई फोन ऐसा लेने जा रहे हो, कुछ ऐसा पैसा स्पेंड कर रहे हो, छोटी छोटी चीजें भी ना बहुत हमारे को खुशियां दे देती हैं। एंड इसी के साथ साथ चलते हुए जो परफॉर्मेंस की मैं बात करता हूँ और एनिमेशन की और जो सॉफ्टवेयर की बात कर रहा हूँ, इसी के साथ मैंने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन भी खोली। UFS 2.2 की स्टोरेज मिल जाती है इसके अंदर। तो भाई मेरे को फोन के साथ ना थोड़ी सी एक ऐसा इशू लगा, कभी कभी ना टच सा मिस कर देता है मेरा, पता नहीं वो मेरे को फील हो रहा है या फिर आपको हो, या फिर मैं ही थोड़ा गलत तरीके से फोन चला रहा हूँ, मेरी उंगलियां उस तरीके से कर नहीं रही है इसको रिकग्नाइज। बट कभी कभी ऐसा लगा मुझे कि इसने टच मेरा मिस कर दिया, मैंने करा हो और वो रिकग्नाइज हुआ नहीं हो, तो थोड़ा सा फील हुआ मुझे, बट शायद मेरा भ्रम हो सकता है। अब बात करिए मैंने डिस्प्ले की, तो एक चीज आपको बताना चाहूंगा, इस स्मार्टफोन में इस बजट के अंदर one of the best display लगाई गई है, और वो इसलिए क्योंकि इसमें सैमसंग का एक पैनल यूज करा गया है जो कि अल्ट्रा XDR panel है। और ये जो पैनल है ना आपको बहुत एक अच्छे कलर्स प्रोड्यूस करके दे रहा है। मैं पर्सनली अभी तो यूज कर रहा हूँ, मेरे को बहुत ज्यादा पसंद आई। साथ ही में 2000 निट्स की इसकी मैक्सिमम पीक ब्राइटनेस बताई गई है, और HDR support करता है यूट्यूब के अंदर, तो आप लोग HDR content आराम से प्ले कर सकते हो। नेटफ्लिक्स में HDR अभी इसका चलेगा नहीं, वो आपको ध्यान रखना है। बाकी जो ओवरऑल एक क्वालिटी होनी चाहिए डिस्प्ले की वो बिल्कुल मस्त है, सैचुरेशन ऑन पॉइंट है, कॉन्ट्रास्ट ऑन पॉइंट है, तो डिस्प्ले वाइज मैं बोलूंगा बढ़िया है। इवन अगर आप बेजल साइज देखोगे तो आपको ना यूनिफॉर्म मिलती है, बट थोड़ी सी चिन देखने को मिल जाएगी हल्की सी नीचे, तो थोड़ा सा आपको पता चलेगा। और एक चीज है, जब आप इस फोन को हाथ में उठाओगे ना, तो पहले जैसे मैंने कल बताया था थोड़ा डेंसियर है, बट जब से मैंने ना इसका ये वाला चेंज करा है, पता नहीं मुझे ऐसा फील हो रहा है, पता नहीं क्या, थोड़ा सा हल्का लगने लगा है फोन कुछ ज्यादा ही, मतलब पर्सनली बता रहा हूँ, ऐसी फील हुआ तो सोचा बता दूं। <laughs> अब जो नेक्स्ट पॉइंट मैं बोलना चाहूंगा इस फोन के रिलेटेड, जो काफी लोगों को कंसर्न है, वो है भाई स्पीकर को लेके। स्पीकर जो है इसके अंदर आपको सिंगल मिलते हैं। अब देखो सच बताऊं तो भाई हाँ, ये बहुत एक बड़ी चीज है, क्योंकि जब इतनी अच्छी चीज है कोई दे देता है तो हमारे को ऐसा लगता है कि ये छोटी चीज भी क्यों छोड़ी, ये भी दे देते। बट अगर ब्रांड साइड से देखो तो भाई उनको भी कॉस्ट कटिंग करनी है, और हमारी साइड से देखो तो हमें तो सब कुछ ही चाहिए, क्योंकि हम तो इंडियंस है ना भाई, हमारे को सस्ते में मस्त चीज मिल जाए मजा आता है। आपको आता है ना भाई, मेरे को तो बहुत ज्यादा आता है भाई।
बात तो सही है।
इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर का सेटअप नहीं मिलता, और स्पीकर जो है मतलब लाउड है, नो डाउट मैं बोलूंगा, बट एक होता है ना जो स्टीरियो स्पीकर का मजा, जो आपको एक आवाज के अंदर रिचनेस जो मिलती है वो आपको इस फोन में नहीं मिलेगी, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब इसी के साथ मैं ना आपको लेके जाना चाहूंगा बैटरी की साइड इस फोन की, क्योंकि इसमें है 5000 mAh का एक मस्त वाला सेल जो आप लोग रिप्लेस नहीं कर सकते। और रिप्लेस इसलिए नहीं कर सकते, ये वाला क्वेश्चन इसलिए आया है क्योंकि इस फोन का बैक पैनल खुल जाता है, तो काफी लोगों को समझना है अब तक, तो बता दूं हाँ भाई, और वैसे पता ही होगा वैसे तो काफी लोगों को, इसका बैक पैनल चेंज कर सकते हो आप लोग। स्क्रूज आपको मिलते हैं इसके अंदर अलग से, और आप लोग इन स्क्रू को खोल के इसका बैक पैनल रिप्लेस कर सकते हो, जो कि एक एडिशनल एसेसरी है, आपको बॉक्स में नहीं मिलता। और हाँ, काफी लोग बोल रहे थे कि भाई कोई कंपनी ने पहली बार ऐसा किया, बट नहीं भाई, सैमसंग का कॉर भी आता था, मोटोरोला के भी काफी फोन्स आए हैं पहले जिनमें ये सब हुआ है। आज से 10-10 साल भी छोड़ो, करीब करीब 12-13 साल पहले 2008-9 में आया था शायद सैमसंग, और भी उस टाइम पर उसमें डिफरेंट बैक पैनल्स आते थे तो उसमें भी होता था, बट अब 2024 में कुछ अलग हो रहा है, ब्रांड कर रही है CMF colour material finish, तो अच्छा लगा देख के, थोड़ा डिफरेंट है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आप लोग चेंज कर सकते हो। अब बैटरी की जो मैं बात करता हूँ, 5000 mAh का सेल है, तो इसको आप लोग चार्जर से चार्ज जो करोगे वो आपको बॉक्स में नहीं मिलता। एक और इसका नेगेटिव पॉइंट इस फोन का कि बॉक्स में चार्जर नहीं है, इस प्राइस सेगमेंट में होना चाहिए था, बट कोई नहीं यार, हम क्या ही बोलूंगा, और चीजें अच्छी हैं। तो 33 वाट्स का वैसे ये फोन जो है चार्जर सपोर्ट करता है, आप लोग ले सकते हो। एडिशनली 800 रुपये अगर आप दोगे तो आपको मिल जाएगा वो। और लाइक मैं आपको बताता हूँ बैटरी बैकअप वाइज अगर मैं इस फोन को देखूं तो मेरे को पर्सनली सही लगा, 2 दिन से हम लोग यूज कर रहे हैं, बैटरी के अंदर कोई दिक्कत नहीं आई है और अच्छा खासा फोन हम लोग यूज कर चुके हैं और हमारे को अभी तक एक बार ही फोन को चार्ज करने की जरूरत पड़ी है। तो चार्जर होता तो भाई और बढ़िया रहता और सही रहता मतलब, लेकिन अब आपको भाई एक्स्ट्रा खरीदना पड़ेगा और अगर आप नॉर्मल चार्जर से चार्ज करो तो आपको अराउंड 1 से लेके 1 घंटा 20 मिनट लग जाएंगे इस फोन को फुल चार्ज करने में, अगर आप कुछ दूसरे चार्जर से चार्ज करते हो इसको। तो मैंने जैसे आपको बताया कि भाई इसके अंदर आप लोग बैक पैनल चेंज कर सकते हो, ये चीज चेंज कर सकते हो। अब ना इसका मेन पॉइंट आता है इस फोन के कैमरा को लेकर। तो ट्विटर पर ना एक नया सा ट्रेंड सा हुआ, एक चीज हुई कि एक बंदे ने ना डाल दी कि भाई इसका जो डेप्थ सेंसर है, इस फोन में डेप्थ आता है, सेकंड कैमरा जो है ना वो ना भाई एक्सरे निकाल सकता है, मतलब कि एक्सरे विजन के साथ आता है। अब एक्सरे विजन कैसे, मतलब इस चीज के चलते देखते कंपनी वालों ने भाई हमारे को ट्वीट दिया, उसमें बताया कि हाँ भाई इनका जो डेप्थ सेंसर है ना जो यूज करा गया है ये कोई नॉर्मल डेप्थ सेंसर नहीं है। इन्होंने जो डेप्थ सेंसर यूज करा है ये इस तरीके से काम करता है कि हाँ ये कुछ सिनेरियोज के अंदर आप थर्ड पार्टीज में लगाते हो तो ये जो अल्ट्रा थिन लेयर होती है उसको डिटेक्ट करके उसके अंदर जा सकता है और वो कुछ एक्रेलिक के ऊपर ही हो सकता है, मतलब हर उस पर नहीं होगा। बेसिकली इसका स्ट्रक्चर काफी थिन हो या फिर थोड़ा सेमी ट्रांसपेरेंट हो, उसके अंदर ये देख सकेगा इसका डेप्थ वाला कैमरा, जो कि थोड़ा कंसर्निंग था, जिस वजह से कंपनी ने बोला है कि भाई ये चीज ये लोग ब्लॉक कर देंगे अब नेक्स्ट अपडेट के अंदर, जिस वजह से ये चीज अब आप लोग नहीं कर सकोगे, कोई नहीं कर सकेगा। तो थोड़ा सा अलग था, बट बताया तो मैंने बोला यार होना पता नहीं चलना चाहिए आप लोगों को, तो ये बता रहा हूँ, पता था आप लोगों को बता रहा कमेंट्स के अंदर ये वाली बात अगर। और हाँ आपको थोड़ा सा अगर इसका इनडेप्थ समझाऊं ना तो होता क्या है कि जो कैमरा है ना डेप्थ वाला, इसके अंदर इंफ्रारेड फिल्टर होता है जो कि इनके फोन में नहीं है, जिस वजह से वो जा पा रहा है आर पार ऐसे देखने के लिए। तो थोड़ा सा कंसर्निंग है, बट कोई नहीं, मैंने सोचा बता दिया जाए आप लोगों को। और जैसे मैंने आपको बताया फोन के अंदर हमारे को लाइक जो बाकी सब चीजें मिलती है वो बहुत परफेक्ट है, जैसे हैप्टिक्स बहुत अच्छे बताया, डिस्प्ले बहुत सही बताई मैंने आपको, साथ ही में बैटरी बता दी, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी बता दी इस फोन की। अब एक पॉइंट आता है जो कैमरा की मैं बात कर रहा था, कैमरा जो इसका मेन है 50 megapixel का, तो आपको काफी पसंद आएगा because उसमें हमारे को LYT 600 sensor मिल जाता है। और डेप्थ की बात करें तो भाई मेन कैमरा की बात करनी भी बनती है, तो इसमें है IMX 882 sensor. अब ये जो सेंसर है ना ऑप्टिमाइज काफी ज्यादा अच्छी तरीके से करा गया है। नथिंग ने काम करा भाई कैमरा को लेकर। 15,000 के नीचे अगर आपको ऐसी फोटो अगर कोई फोन देता है तो भाई मैं बोल सकता हूँ काबिल तारीफ है। तो ये चीज हमारे को इसमें मिली है। अगर आप फोटो सैंपल देखोगे, हमने कुछ क्लिक करे हैं and you can see the results, काफी ज्यादा अच्छे फोटो सैंपल्स आ रहे हैं। मैंने अभी एक यहाँ पे नॉर्मली जैसे ये लाइट है ना मेरी ये वाली, इसके पीछे यहाँ पे जो है पूरा डार्क है क्योंकि स्टूडियो में लाइट बंद है, तो मैंने यहाँ पे एक फोटो क्लिक करी, आप देख सकते हो इसके अंदर कितनी अच्छी से ये वाली फोटो इसने मैनेज करी है, जिससे ये पता चलता है कि भाई फोन डेफिनेटली बहुत ज्यादा प्यारी फोटोज कैप्चर कर सकता है। एंड ये चीजें मैंने सेल्फी कैमरा में भी नोटिस करी, तो पंच होल के अंदर जो हमारे को कैमरा मिलता है उसके अंदर स्किन टोन्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। यूजुअली भाई मैंने ऐसे फोन नहीं देखे जो 15,000 के अंदर हमारे को स्किन टोन अच्छे देते, रियलमी के फोन दे देते हैं, नार्जो सीरीज के अंदर अच्छे आ जाते हैं थोड़े बहुत, बट भाई इसके अंदर भी हमारे को अच्छी फोटोज मिल रही है सेल्फी के अंदर, और वो चीज मेरे लिए बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग थी, मुझे थोड़ा सा डिफरेंट लगा, अलग लगा। और 15,000 के नीचे जब हमारे को अच्छा कैमरा देखने को मिलता है तो पसंद आती है वो चीज। और उन्होंने EIS का भी काम थोड़ा इस फोन में अच्छे से लिया है। बाकी बैक वाले कैमरा से आप लोग 4K 30 FPS video record कर सकते हो, मतलब ठीक है। वीडियो के मामले में यार मैं देखो इतना ज्यादा जज करता नहीं हूँ फोनों को, because मुझे पता है वो थोड़े ऐसे ही रहते हैं, मतलब ओके ओके आप लोग रिकॉर्ड कर सकते हो, बट इतना ज्यादा बढ़िया नहीं होता। तो वो चीज आपको इस वाले फोन से मिल जाती है। मैं सच बताऊं, मुझे पर्सनली ये फोन एक ओवरऑल बहुत ज्यादा परफेक्ट पैकेज लगा है। अगर आप लोग 15,000 के रेंज में देखते हो एंड अगर आप बाय करने की सोच रहे हो तो भाई इस फोन को देख सकते हो। मैं बोलूंगा ये फोन सबके लिए नहीं है क्योंकि लोगों को डिजाइन इसका ना पसंद आया है ना कुछ लोगों को, बट मुझे ऐसा लगता है कि जिनको भाई परफॉर्मेंस सेंट्रिक फोन चाहिए, जिनका बजट ज्यादा नहीं है, जिनको एक ऐसा फोन चाहिए जो भाई थोड़ा डिफरेंट हो, तो वो लोग भाई ये अपना CMF का नया फोन जरूर से ट्राई कर सकते हैं क्योंकि उनको बहुत पसंद आने वाला है। और इसी के साथ ये संडे सेशन हमारा CMF phone 1 का काफी ज्यादा कारगर रहा। आप लोग बताना वो कैसा लगा, और अगर ये वाली वीडियो आप लोगों को अगर थोड़ी सी पसंद आई हो तो डेफिनेटली लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर। Okay guys, bye bye.